हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सागर और आज मैं आपको Accident Man 2 Hitman's Holiday film की कहानी बताऊंगा। और ये फिल्म स्कॉट एटकिंस की एक ज़बरदस्त एक्शन थ्रिलर मूवी है। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे खास रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करें। उसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। और इस तरह की मैंने कई सारी लेटेस्ट मूवीज़ का भी एक्सप्लेन किया है, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप उन्हें भी ज़रूर चेक करें। और मुझसे बात करने के लिए आप मुझे instagram पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी है फ्रेश मोजो इंडिया। तो चलिए बिना टाइम गवाए इस सफ़र का मज़ा लेना शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में हमारा हीरो माइक एक क्लाउन यानी कि एक जोकर से लड़ रहा होता है और वो काफ़ी ज़्यादा मार खाता है। और फिर ये कहानी कैसे स्टार्ट हुई ये हमें माइक बताता है, जिसमें वो छुट्टी मनाने के लिए दूसरे देश जाना चाहता था और इसलिए वो एक डीजे पार्टी में आता है और वहाँ पर डीजे अपने ऑडियंस को चौंकाने के लिए एक छोटा सा धमाका करवाने कहता है, जिसमें उसके पीछे एक काफ़ी बड़ा धमाका होता है और वो मारा जाता है। और इस चीज़ के पीछे असल में माइक होता है और उसने सिलेंडर के साथ वहाँ पर एक बॉम्ब भी रख दिया था, जिससे ये मर्डर एक एक्सीडेंट लगे और यही उसका काम होता है और इसी वजह से उसे एक्सीडेंट मैन भी कहा जाता है। और फिर माइक वहाँ से लाश की तस्वीर निकालता है और फिर माइक शहर में आगे बढ़ता है, जिसमें वो उन पैसों से दूसरे देश में पहुंचता है और एक हफ्ते से वो मिडल ईस्ट यूरोप में घूम रहा होता है। और इसी के साथ फिल्म की शुरुआत होती है, जिसमें माइक अपनी होटल रूम में आकर ड्रिंक लेता है और वहाँ पर उसे डीजे की मौत के पैसे मिलते हैं। और फिर आगे बढ़ने पर उसके कमरे में एक लड़की उस पर हमला करती है, जिसमें माइक और वो लड़ने लगते हैं और वो लड़की काफ़ी ज़्यादा माइक को मारती है, जिसमें वो माइक के मेन पॉइंट पर भी वार करती है। और वो लड़की मार्शल आर्ट्स में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट होती है और वो लड़की से माइक मार खाने के बाद उसे कीवर्ड बोलता है और तब वो लड़की रुक जाती है, जिसमें माइक उस लड़की का नाम वोंग बताता है और वो कुछ भी नहीं सीख रहा ये वोंग बोलती है। और तब माइक बोलता है कि कुछ हफ्तों पहले एक क्लब में वोंग ने कई सारे आदमियों को मार्शल आर्ट से पीट दिया था और माइक उसके आर्ट से इम्प्रेस हुआ था और इसलिए उसने उसे मार्शल आर्ट सिखाने के लिए पैसे ऑफर किए थे। और फिर प्रेजेंट में वोंग को माइक बोलता है कि वो काफ़ी ज़्यादा तबाही मचा रही है, साथ ही उसे मेन पॉइंट पर नहीं वार करना चाहिए। और वोंग उसे हर तरह से संभल कर रहने कहती है और वो वहाँ से पैसे लेकर निकल जाती है, जिसमें वोंग कभी भी उस पर हमला करेगी ये भी बताकर जाती है। और फिर रात तक माइक घर पर इस बारे में सोचता है और फिर देर रात को वो शहर में घूमता है और तब उसे उसका पुराना दोस्त फ्रेड मिलता है और फ्रेड को बाहर से कुछ लोग निकाल देते हैं और फ्रेड अपने मशीन से उन लोगों को जला देता है। और तब माइक भी वहाँ पर आकर गार्ड्स को मारता है और फिर फ्रेड और माइक वहाँ से निकलते हैं।
और दोनों छुट्टी मनाने के लिए वहीं पर आए होते हैं और वहाँ फ्रेड बताता है कि वो यहाँ पर एक खून भी करने वाला है और तब माइक चौंक जाता है, जिसमें फ्रेड बताता है कि उसे यहाँ पर काफ़ी सारे मर्डर कॉन्ट्रैक्ट्स मिल रहे हैं और इस चीज़ से अब माइक परेशान होता है। और तब फ्रेड माइक की एक मर्डर में मदद मांगता है और उसे यहाँ पर जैस नाम की एक लड़की से प्यार हुआ जो कि उससे कुछ पैसे लिए थे और उसके बाद वो उसे मिल नहीं रही, ये भी वो बताता है। और तब माइक को लगता है कि जैस फ्रेड को चूना लगाकर भाग गई है और वहाँ माइक फ्रेड की एक बार मदद करने के लिए तैयार होता है और वहाँ से दोनों माइक के होटल रूम में आते हैं जो कि फ्रेड को काफ़ी पसंद आता है। और वहीं पर वोंग आकर माइक पर हमला करती है और फ्रेड के आगे आने पर वो उसे भी मारती है। और तब माइक वोंग को पकड़ लेता है और फिर से वो उसे कीवर्ड बोलकर रुकाता है और वहाँ वोंग को लगता है कि फ्रेड एक्स्ट्रा ट्रेनिंग के लिए आया है और तब माइक दोनों को मिलवाता है और वहाँ वोंग माफ़ी मांगती है, जिसमें माइक बताता है कि वोंग उसे मार्शल आर्ट सिखा रही है। और फिर वोंग वहाँ से फिर से पैसे लेकर निकल जाती है और वहाँ फ्रेड को जैस को ढूंढना होता है और तब माइक फिर से उस पर हंसता है। अगले दिन माइक एक जगह पर मिस्टर मैकल पर नजर रखता है और वो अपने घर से बाहर ही नहीं निकलता और उसके घर के विंडो को ऊपर से फ्रेड हैक करके गिरा देता है, जिसमें मिस्टर माइकल का सर वहीं पर कट जाता है और उसकी तस्वीर माइक निकाल लेता है और दोनों को इस चीज़ से पैसे भी मिलते हैं। और वहाँ फ्रेड और माइक बात करते हैं, जिसमें फ्रेड को माइक के साथ काम करने में मज़ा आता है और तब दोनों मिलकर और भी लोगों को मारने का डिसाइड करते हैं। और फिर फ्रेड भी माइक के रूम में ही शिफ्ट हो जाता है, जिसमें माइक और वोंग ट्रेनिंग करते हैं और वहाँ माइक और फ्रेड लोगों को मारने का प्लान बनाते हैं और ऐसे कई दिन बीत जाते हैं, जिसमें ये मर्डर एक्सीडेंट लगते हैं। और फिर एक आदमी को फ्रेड खुश करने जाता है और वहीं पर ऊपर से माइक सीढ़ियों से उसे मरवा देता है और वहाँ माइक फ्रेड को देखकर हंसता है। और फिर वहाँ से दोनों एक फैक्ट्री में आते हैं, जिसमें दोनों कई सारे लोगों को मारने के अलग-अलग तरीके के हथियार बनाते हैं और उन्हें सही से बनाने में फ्रेड कई बार पास होता है तो कभी फेल होता है। और फिर एक दिन फ्रेड को एक मर्डर कॉन्ट्रैक्ट आता है, जिसमें माइक उस आदमी की शक्ल देखता है जो कि वो उसे काफ़ी फट्टू लगता है और ऐसे लल्लू टारगेट्स को मारकर वो लोग अपने असेशियन ग्रुप में नाम खराब नहीं करना चाहते और इसलिए दोनों उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देते हैं। अगले दिन माइक और वोंग की ट्रेनिंग खत्म होती है और फिर वोंग और फ्रेड बात करते हैं, जिसमें वोंग को जेस पसंद आती है और वो गायब हो चुकी है ये फ्रेड बताता है। और तब वोंग उसके एक दोस्त से उसे ढूंढ सकती है ये बताती है और तब फ्रेड खुश हो जाता है।
दूसरी तरफ एक आदमी अपने घर पर आता है और वहीं पर उसे एक फ़ोन आता है जिसमें फ्रेड उसे उसकी बातों में फंसाता है और ऊपर से उस आदमी के घर पर बाथटब गिरकर वो वहीं पर मारा जाता है। और ये काम फ्रेड और माइक का होता है और वहाँ दोनों को शौक लगता है और दोनों को कोई बेहोश कर डालते हैं। कुछ देर बाद दोनों को एक जगह पर बांधकर उठाया जाता है जिसमें उनके सामने एक गार्ड होता है और वो माइक को एक्सीडेंट मैन बुलाता है और तब माइक वो किसी और को ढूंढ रहा है ये बोलता है और तब वो गार्ड माइक को वहाँ मारता है। और फिर वहाँ पर मिसिस जू आती है जिसमें वो दोनों को जानती है ये बताती है और वहाँ माइक भी उन्हें जानता है जिसमें मिसिस जू काफ़ी बड़ी माफिया होती है और उनका नाम सुनकर फ्रेड भी डर जाता है। और वहाँ मिसिस जू बताती है कि उनके लड़के पर किसी ने हमला किया है जिसमें वो एक नंबर का बेवकूफ़ है और वो क्लब में ही ड्रग्स लेकर गाता रहता है और दोनों को इस बारे में कुछ पता नहीं होता। और तब मिसिस जू उन्हें एक वीडियो दिखाती है जिसमें उनके बेटे डांटे के पीछे से गटर में एक धमाका होता है और ये मर्डर करने का स्टाइल उन दोनों का ही है, ये मिसिस जू बताती है। और तब माइक बताता है कि उन्होंने डांटे को पहले देखा था और उन्हें उसका मर्डर कॉन्ट्रैक्ट मिला था, लेकिन दोनों ने वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं लिया था जिसमें वो गार्ड्स माइक को मारता है। और वहाँ मिसिस जू बताती है कि माइक सच बोल रहा है, लेकिन उसके बेटे के पीछे किलर्स तो पड़े हैं और माइक काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट है और इसलिए वो इस चीज़ के पीछे कौन है ये पता लगाने का काम माइक को देती है। और तब माइक मना करता है और तब मिसिस जू वहाँ पर फ्रेड को उनके पास रखेगी, साथ ही माइक के काम न पकड़ने पर उसे मारने की धमकी देती है। और तब माइक डांटे के कातिल को ढूंढने के लिए मान जाता है और फिर वहाँ से माइक को एक जगह पर फेंक दिया जाता है और वो वहाँ पर आगे क्या करना है ये चीज़ सोचता है और वो एक पास के बार में आता है और वहीं पर उसे हमारे आर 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 के अंग्रेज जनरल स्कॉट नजर आते हैं। और तब माइक उसके पास आता है। असल में उसका नाम रे होता है और उसी ने माइक को बचपन से ट्रेन किया होता है और माइक ने मूवी के पिछले पार्ट में रे के पूरी कातिलों की टीम को ख़त्म कर दिया होता है और इसी वजह से रे उसके पास आया होता है। और तब माइक सभी चीज़ें समझ जाता है और वहाँ रे बताता है कि फ्रेड ने ही माइक के यहाँ पर होने के बारे में उसे बताया था और वहाँ दोनों को कॉन्ट्रैक्ट किलिंग के फिर से काम करने के बारे में पता होता है। साथ ही अब रे को उसकी टीम के मरने का बदला माइक से लेना होता है और तब माइक उसे क्या चाहिए ये पूछता है, जिसमें रे बताता है कि रे ने डांटे पर हमला करने का शक उन दोनों पर डलवा दिया है और अब मिसिस जू अपने बेटे के लिए चिंतित है, जिसमें उसके पास फ्रेड भी है और अब डांटे की घड़ी में उसने एक ट्रैकर लगा दिया है जिससे शहर के पांच किलर्स उसे मारने जाएंगे।
और तब माइक भड़क जाता है और इस चीज़ से वो लोग फ्रेड को मार देंगे ये वो बोलता है। और तब रे उसे जाकर फ्रेड के लिए डांटे को बचाने कहता है और डांटे के ऊपर 9 मिलियन डॉलर का मर्डर कॉन्ट्रैक्ट है, ये पैसे भी उन किलर्स को मिलेंगे ये वो बताता है। और तब माइक वहाँ से अपनी बाइक पर भागता है और माइक जाकर डांटे के क्लब में आता है जिसमें वो वहाँ पर गा रहा होता है। और तब गार्ड्स माइक को रोकते हैं जिसमें माइक डांटे को वहाँ से निकलने कहता है क्योंकि डांटे की घड़ी में ट्रैकर होता है और यहाँ पर किसी भी वक्त किलर आ सकते हैं। और तब डांटे के गार्ड उसकी घड़ी निकाल देते हैं, लेकिन वहाँ पर चुतिया डांटे भड़क कर घड़ी के डायल को ही खा जाता है और वहीं पर एक धमाका होता है और वहाँ एक बॉम्ब में काफ़ी सारे गार्ड्स घायल होते हैं। और वहाँ पर Freya the goddess of death title वाली किलर आती है और वो बॉम्ब से सबको मारती है और वहाँ के गार्ड्स को मारने के बाद वो माइक के पीछे जाती है। और तब माइक आगे बढ़कर उससे लड़ता है, जिसमें माइक डांटे को भी बचाता है और वहाँ फ्रेया और माइक एक दूसरे को टक्कर देते हैं, जिसमें फ्रेया माइक के काम की तारीफ करती है और फिर दोनों फिर से लड़ते हैं और वहाँ पर दोनों बाहर आते हैं, जिसमें किचन में लड़ते वक्त माइक फ्रेया के गले को काटकर चाकू मार के उसे वहीं पर ख़त्म कर देता है और फिर वो डांटे को लेकर वहाँ से निकलता है, जिसमें मिसिस जू डांटे को सही सलामत वापस लाने कहती है। और तब माइक बताता है कि वो किलर है ना ही बॉडीगार्ड। और तब मिसिस जू फिर से उसे फ्रेड के नाम की धमकी देती है और तब माइक उसे लाने के लिए हाँ बोलता है और डांटे को लेकर वो आगे बढ़ता है। रास्ते में उस पर दूसरा किलर हमला करता है जिसका नाम वेंडी द वैम्पायर होता है और वो खून का प्यासा होता है, जिसमें डांटे के कपड़ों से फ्रेया का खून पीकर वो बता देता है कि वो ओ पॉजिटिव है। और फिर वहाँ पर डांटे को वो मारने जाता है और तब माइक उसे बचाता है और फिर माइक उससे लड़ता है, जिसमें माइक वेंडी से लड़ते लड़ते उस जगह से ऊपर आता है और वहाँ माइक एक छड़ी लेता है और दोनों आगे बढ़कर लड़ते, जिसमें माइक वेंडी को काफ़ी ज़्यादा मारता है और फिर वो उसका गला काट देता है, जिसमें अपना खून पीकर वेंडी बताता है कि वो एबी नेगेटिव है और तब माइक वहाँ पर उसे ख़त्म कर देता है। और फिर वहाँ से डांटे को माइक फैक्ट्री में लाता है और उसे एक बाल्टी में शिट करके घड़ी के डायल को निकालने कहता है। और फिर वहाँ पर माइक आगे बढ़ता है, जिसमें उसे एक किलर आता हुआ दिखता है और तब माइक उसे पकड़ लेता है जो कि वोंग निकलती है और माइक उसके बिना ट्रेनिंग नहीं कर सकता ये वो बोलती है, जिसमें वोंग को वो फैक्ट्री पसंद आती है और वहाँ वोंग ये भी समझ जाती है कि माइक लोगों को मारता होगा और तब माइक हाँ बोलता है और वहाँ वोंग माइक के साथ किसी को मारना चाहती है ये बोलती है।
और वहीं पर सिलास नाम का बुलेट ट्रेन का ब्रैड पिट का स्टंट डबल आता है, जो कि किलर होता है और वो भी माइक को मारने जाता है। और तब वोंग उससे लड़ने तैयार होती है और वहीं पर जोकर आता है, जिसमें उसका नाम पाको द किलर क्लाउन होता है और उसे एक काफ़ी खतरनाक किलर माना जाता है, ये माइक बताता है। और तब सिलास पाको को वहाँ से वापस जाने कहता है और तब पाको हाँ बोलकर पीछे आता है और उसके पीछे सिलास को वो मारकर गिरा देता है और फिर वो माइक पर हमला करता है और दोनों लड़ते लड़ते आगे बढ़ते। दूसरी तरफ वोंग और सिलास लड़ते लड़ते दूसरी तरफ जाते हैं और फिर पाको से माइक बच रहा होता है और वो पाको को मारता है और तब पाको को दर्द ही नहीं होता, ये वो बोलता है। और तब माइक उसके शरीर में एक ब्लेड मारता है और वहाँ पर भी उसे दर्द नहीं हुआ, ये पाको बोलता है। और तब माइक उसे मारते मारते आगे बढ़ता है, जिसमें वो पाको के मेन पॉइंट पर कई बार मारता है, लेकिन वहाँ भी उसे दर्द नहीं हुआ, ये पाको बोलकर माइक पर वार करता है। और तब माइक पाको को ब्रेड टोस्टर से शॉक देता है और वहाँ से माइक उसके मुंह पर बारबेल फेंककर उसके गले को वहीं पर तोड़ देता है, जिसमें माइक उसके पास आता है। और तब पाको उसे बोलता है कि उसे दर्द नहीं हुआ, लेकिन वो वहीं पर मारा जाता है। और तब माइक भी उसे बाय बोलकर आगे बढ़ता है। दूसरी तरफ वोंग लड़ते वक्त सिलास को जंजीरों में फंसाकर अपने पैर से उसे वहीं पर मार देती है। और फिर वोंग और माइक मिलते, जिसमें वोंग ने पहली बार किसी को मारा और उसे काफ़ी मज़ा आया, ये वो बताती है। और तब वहाँ पर डांटे भी आता है, जिसमें उसने शीट से अपने डायल को निकाल लिया, ये बोलता है। और तब उसके पास आखिरी किलर ओयुम आता है, जिसमें माइक उसे डांटे को छोड़ देने कहता है। और तब ओयुम माइक का काफ़ी बड़ा फैन होता है और वो उसे चैलेंज करता है और फिर वो नीचे आता है और वहाँ से वोंग को मारकर वो दूर फेंक देता है। और तब माइक भड़क जाता है और फिर दोनों लड़ने लगते हैं, जिसमें माइक को ओयुम काफ़ी ज़्यादा मारता है और वो एक लूज़र है, ये ओयुम बोलता है। और तब माइक उठता है और वो ओयुम से लड़ता है, जिसमें वो अपनी तेज़ी से इस बार ओयुम को पटक देता है। और फिर ओयुम अपनी तलवार निकालकर माइक को मारने जाता है और तब उससे गन से रे उड़ा देता है और वहाँ से वो डांटे को मारने जाता है। और तब माइक उसे रोकता है और वो माफ़ी मांगता है और तब रे उसे मारता है। और वहाँ माइक बोलता है कि उससे गलती हुई, क्योंकि रे ने हमेशा से उसे एक असेशन की तरह ही ट्रेन किया है और वो उसे एक अच्छे बाप की तरह संभाल भी सकता था। और तब रे भड़क जाता है और वहाँ माइक बोलता है कि उन दोनों को परिवार की ज़रूरत है और दोनों को वो सभी चीज़ें भूलकर आगे बढ़ने कहता है, जिसमें वो अपने पिता को मिस करता है, ये बोलता है। और तब रे माइक को माफ़ कर देता है और वहाँ डांटे आकर अपने डायल को देता है और तब रे उसे तोड़ देता है।
जिसमें वो डांटे का फेवरेट घड़ी था ये बोलकर वो रोने लगता है। और वहाँ पर माइक और रे अब पूरे पैसे उसके ले गए ये बोलते हैं, जिसमें वोंग वहाँ पर आती है और तब माइक बताता है कि उसने ओयुम को मार दिया और तब वोंग खुश होती है। अगले दिन माइक डांटे को लेकर आगे बढ़ता है और वो मिसिस जू के हवाले उसे करता है और तब वह मिसिस जू किलर के बारे में पूछती है और तब माइक बताता है कि उसने शहर के सभी किलर्स को मार दिया है। और तब मिसिस जू माइक से डांटे को लेकर वहाँ पर फ्रेड को उसे सौंप देती है और तब माइक और फ्रेड वहाँ से निकलकर रे के पास आते हैं, जिसमें उनके वहाँ आते ही रे वहाँ से डांटे के पास उसके छुपा हुए बॉम्ब से सभी लोगों को मरवा देता है और अब उन्हें नौ मिलियन डॉलर मर्डर कॉन्ट्रैक्ट के मिलेंगे ये बोलकर तीनों खुश होते हैं। अगले दिन तीनों क्लब में होते हैं और वहाँ वोंग जैस को लाती है और वहाँ जैज और फ्रेड मिलते हैं और उन्हें देखकर माइक और रे भी खुश हो जाते हैं। और फिर माइक अपने अगले एडवेंचर के लिए तैयार होता है, जिसमें वो ये बताकर इस फिल्म को यहीं पर ख़त्म करता है। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो ख़त्म होता है। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, एम करते एक हज़ार लाइक्स। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दूसरी मूवी सीरीज़ की भी एक्सप्लेन वीडियो देखने मिलेगी, तो प्लीज़ आप उन्हें देखना ना भूलें। और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी और आप कौन सी दूसरी मूवी का एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हो ये आप मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आप हमारे दूसरे वीडियोस भी देख सकते हो। और अगर आपको मेरा काम पसंद आया तो प्लीज़ आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। मेरा आईडी है फ्रेश मोजो इंडिया।